नमस्कार सभी सादक भाईयों को हरियों मेरा नाम अजे ठाकुर है मैं अंधेरी वेस्ट क्यारी रोड पे रहता हूं मुंबई के अंदर और मैं एक फाइट डिरेक्टर हूं स्टंट मास्टर जी से क्याते हैं बॉलिवोर्ट वांबी के जो फिल्म इंडरस्टी है उसके अंदर एक फाइट डिरेक्टर के पोस्ट पे काम करता हूं हम टेलिविजिन में, मुवीज में, आड्स वगेरा जहां पर भी स्टंट का फाइट का काम होता है वां डिरेक्शन के तौर पे मुझे बुलाया जाता है स्पेशली हमारे माता पिता जी का आश्रवाद है गुरू का आश्रवाद है मेरे माता पिता जी संत श्री आसरम जी बापू से 2000 संद में उनसे जुड़े थे और उसके एक साल बाद ही मैंने भी सारिसुधिम molar की दीख्शा ले ली थी फर कुछ सालों बाद मैंने गुरू दीख्शा भी ले ली थी मैं यह कह सकता हूं कि जिन्गी परिवरत नहीं था क्योंकि यह काफी चोटा था जब मैने गुरू दीख्शा ली थी तो खाफी नियमित रहें के हमने पनी जिनकी निकाली, अब तक हम नियमित हैं अब तक हम सब कुछ उसी तरीके से अपनी जिनकी व्यतीत करते हैं 80 साल के संत को इस हिसाब से 4 साल हो गया अभी तक सिर्फ इंजाम लगा है, साबित नहीं हुआ है और अभी तक बेल नहीं मिल रही है और जो ट्रीटमेंट एक आम आदमी को वहाँ पर मिलना चाहिए जो फेसिलिटीज मिलना चाहिए, जेल के अंदर वो भी नहीं मिलती है, उनको मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए रोका जा रहा है तो हम कोशिश करेंगे कि आप जो सरकार है, यह कहा जाता है कि यह हिंदुवादी है और मैं स्पेशली गवर्मेंट को आगरा करूँगा कि इस मेटर में जो बापु जी को अभी चार साड़े-चार साल हो गया है तो कुछ तो हल होना चाहिए, जो भी हो उसको फास्ट सर्वेस करवा के जिस तरह भी जो हल निकलता है उसका निकाले है और कम सो कम उनको एक बेसिक रिक्वार्मेंट जो हर क्यादी की होती है वो तो दिया जाए, कम सो कम मेडिकल फैसिलिटी उनको नहीं दी जाती है कम सो कम वो तो मिलना चाहिए, ये तो उनका हक है बापु जी का सबसे बड़ा स्टार्ट अप जिसे हम मातरु पित्र पूजन देवस कहते हैं जो वैलन्टाइन डे का एक सब्स्रिटूट है मुझे लगता है इससे बड़िया वैलन्टाइन क्या होता है वैलन्टाइन डे बस पैसी की बरवाद ही, दो लोग जाते हैं, जबरस से अपनी जिन्दी बरवाद करते है उसका कितना बढ़िया substitute है कि आप जाए अपने प्यारी करना है ना अपने माता पिता को कीजिए तो उस दिन को बापु जी ने, especially बापु जी ने ये शुरुआ आसराम जी बापु की तरफ से ही हुई थी कि उस गंदगी को बोल सकते हैं हम या उस बुराई की जगा पे हम मात्र पित्र पूजन दिवस लग सकते हैं और आज मुझे लगता है पूरी हिंदुस्तान में उसे काफी अच्छे स्केल पे मनाया जा रहा है और आगे इससे आगे बढ़ेगा वो उससे पीछे नहीं जा सकता मैं जब दिख्षित नहीं था तो मैं कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ता था हम किसी धर्म के खिलाफ नहीं है पर एक मैं आपको बता रहा हूं कि थोबने का उनका जो कल्चर है जो तरीका है वो कैसा है तो ऐसा होता है ना कि हम पूरी तरह से ऐसा लगता था कि हिंदू कल्चर तो हमें कुछ पता ही नहीं था क्या है पर हम क्रिश्टन जादा थे मतलब नेम आफ तो फादर नहीं था सन अफ तो होली स्पिरिट हमको ज्यादा अच्छा था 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 बकाइदा किसी आरती है हमारे या किसी भजन वो हमें कुछ पता ही नहीं था जब हम जुड़े हमां आरती करना शुरू किया हमने पूजा पाठ शुरू करने मंदिर जाना शुरू किया नियम करना शुरू किया अब आपको लगता है जो अपना कल्चर थोबना चाहते हैं वो यह सब चीज़े बरदाश्ट कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं यही चीज खड़ा होता है उसके खिलाफ अपने कल्चर को भिलाने की कोशिश करता है तो बहुत आव्यस सी बात है कि उनके पस खर्बों रुपे हैं वो लोग दो मिलिट लगाएं कि किसी को फसाने में या किसी को अगर उनके काम में कोई बादा डालता है तो ये कोई छुपी ढकी बात नहीं है शर्याम है कि क्रिस्टिन कंवर्शन है सारे संतों के अपर उन लोगों ने आरोप लगा है उनको जेल में पहुँचा है पता नहीं कहीं को मार भी दिया है और बापु जी इतने बड़े संत है तो उन्होंने कोई कसर नहीं चोड़ी बापु जी को कि और कल्चर का ना फैलाव कर सके इसके लिए उनको फजाद हो सिंपल सी बात है नियाय ववस्ता हमारे हिंदुस्तान के अंदर इस तरह ही है जब कोई सिर्फ एक आरोप के सिर्फ पे किसी को बंद कर दो 4-5 साल तक केस चलता रहे 10 साल तक केस चलता रहे उसके बाद अगर उनको clean sheet मिल जाए या पिर उनको सजा थाबित ना आओ तो उसके बाद उसका कोई मौफ़जा नहीं है और मौफजा तो कोई किसी की जिन्गी का कर भी नहीं सकता है जैसे बापुजी की 80 साल के अंदर वो लोग 4-5 साल अल्रेडी खराब कर चुके हैं और आज अब भी तक साबित नहीं हुआ है जो आरोप है और साधवी प्रग्या हमारी जो है अभी लेटेस्ट है कि 5-7 साल इतन अन्याय करने के बाद रीड की अड़ी तोड़ने के बाद में इतना टॉर्चा करने के बाद पैरलाइसस है वो कुरसी पे और अब क्लीन चिट मिल गया है तो यह नियाय ववस्ता हमारे इंदुस्तान का मैं आशा करता हूं कि सुद्रे पर आज तो इसकी बहुत अन्याय किसी के साथ ना हो यह ध्यान सिर्फ हमारा करतव्या है अगर हम नहीं आज नहीं उटेंगे तो मुझे नहीं लगता यह जिन्गी में कभी सुदर पाएगा हम तो आज पच्ता लेंगे कल को हमरे बच्छे भी पच्छताएंगे सत्य की जीत तो आज तक ऐसा कभी न कि एंगे